Hello my dear friends, welcome to my YouTube channel. आज हम सीखने जा रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड, उनकी हिंदी मीनिंग और synonyms को। अगर आप किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हो, वो क्या बहुत इंपॉर्टेंट प्ले करता है रोल एग्जाम में, तो आज की इस क्लास में हम प्रीवियस ईयर SSC के वर्ड्स डिस्कस करेंगे। क्लास को एंड तक देखना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। विदाउट वेस्टिंग टाइम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। सो my dear friends, आज की क्लास का फर्स्ट वर्ड है हरक्यूलियन। हरक्यूलियन वर्ड का मतलब होता है विशाल या जिसे हम बहुत बड़ा कहते हैं। यूजली हम क्या कहते हैं, लार्ज कहते हैं, या कई लोग ह्यूज भी जानते हैं या फिर जाइंट भी कहते हैं। बट अगर कभी आपके एग्जाम में हरक्यूलियन वर्ड आए तो इसका मतलब गिग्नेटिक या फिर ह्यूज, जाइंट, जिसका मतलब क्या होता है, बहुत बड़ा या जिसे हम विशाल कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है इम्पेरिल। इम्पेरिल का मतलब होता है खतरा या फिर जिसको जोखिम कहते हैं। यूजली हम डेंजर कहते हैं। इम्पेरिल, रिस्क, डेंजर या तो आ जाए इन डेंजर, इन सब का मतलब क्या होता है, जिसको हम खतरा कहते हैं या तो जोखिम कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है इम्पेशेंट होना। इम्पेशेंट होना होता है व्यग्र होना, बेचैन होना। यूजली हम क्या कहते हैं, तुम इतने एंशियस क्यों हो रहे हो, एंशियस बोलते हैं बेचैन के लिए, बोलते हैं ना तुम इतने व्यग्र क्यों हो रहे हो। तो रेस्टलेस कंडीशन जो होती है या तो एंशियस जो यूजली हम यूज़ करते हैं वर्ड, और इम्पेशेंट, इन तीनों का सेम मतलब होता है, जिसको हम व्यग्र बोलते हैं या तो हम बेचैन कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हेक्टिक। हेक्टिक का मतलब होता है बहुत ज़्यादा व्यस्त रहना। जैसे कि आपने सुना होगा कि मेरा आज का स्केड्यूल बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक है। हेक्टिक मतलब बहुत ही ज़्यादा बिजी टाइप का हो, व्यस्त हो, उसको कहते हैं। तो बिजी भी कह सकते हैं, हरिड भी कह सकते हैं इसके लिए, और इसका मतलब क्या होता है, व्यस्त होना। नेक्स्ट वर्ड है फ्रैक्शन। फ्रैक्शन का मतलब होता है कोई हिस्सा, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं ना कि कोई पोर्शन हो या कोई फ्रेगमेंट हो, कोई चिप हो, इसका मतलब कोई भाग या हिस्सा होता है। तो फ्रैक्शन को हम फ्रेगमेंट या पोर्शन भी कहते हैं, जिसका मतलब क्या है, भाग या कोई भी हिस्सा। नेक्स्ट वर्ड है डॉन। डॉन का मतलब होता है उदय होना। जैसे आपने सुना होगा जो डॉन मतलब एक ये जो डॉन है इसकी स्पेलिंग और इस डॉन की स्पेलिंग डिफरेंट है। इस डॉन को यूजली आप गुंडा बदमाश के लिए यूज़ करते हो, और ये जो होता है डॉन, ये डे बिगनिंग के लिए, यानी कोई चीज़ उदय होना, प्रकट होना के लिए कहते हैं, ठीक है। तो ब्रेक एंड अपीयर जिसको कहते हैं, जिसे आपने प्रकट होना भी कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एब्जॉर्ड। एब्जॉर्ड का मतलब होता है बेतुका या बेढंगा, जिसमें कोई सेंस ना हो, अनरीजनेबल या सिली भी कहते हैं। तो एब्जॉर्ड का मतलब अनरीजनेबल, सिली है, जिसका मतलब है बेतुका या जिसे हम बेढंगा भी कहते हैं। अब देखो आगे के वर्ड्स। तो नेक्स्ट वर्ड है रिलाय। रिलाय वर्ड के दो डिफरेंट मतलब है। एक मतलब है किसी पर डिपेंड होना या जिसे हम निर्भर होना कहते हैं, और एक है होप जिसे हम आशा कहते हैं। तो रिलाय वर्ड के दो डिफरेंट मतलब है, एक है डिपेंड और एक है होप, यानी किसी पर एक तो आशा भी कहते हैं और एक होता है किसी पर भी निर्भर होना या फिर रहना, किसी पर डिपेंड होना। अगला वर्ड है पैडल। पैडल का मतलब होता है जिसे हम बेचना कहते हैं मार्केट में। जैसे आपने सुना होगा पेडलर। पेडलर कौन होते हैं? जो फेरी वाले या सब्जी वाले या जो रेढ़ा पटरी लगाने वाले, उनको पेडलर या हॉकर भी कहते हैं। तो मार्केट या सेल पेडल कहलाता है। और पेडल का मतलब क्या है? या तो कोई विक्रेता आप कह सकते हो या तो जिसको हम कह सकते हैं फेरी लगाना। नेक्स्ट वर्ड है हेडी। हेडी वर्ड का मतलब होता है जो नशा करता हो, इंटॉक्सिकेटेड या जिसे ड्रंकन कहते हैं, शराबी, नशेड़ी क्या कहलाते हैं? हेडी। तो याद रखना कभी ये वर्ड आए हेडी, रिप्लेस करना हो तो इंटॉक्सिकेटेड या ड्रंकन से रिप्लेस कर सकते हो, जिसको हम नशेड़ी भी कहते हैं या बहुत ज़्यादा पियक्कड़ या शराबी भी कहते हैं। अगला वर्ड है इन्फॉर्म। इन्फॉर्म का मतलब होता है जो शारीरिक रूप से कमज़ोर हो, फिजिकली वीक हो या फिर बीमार टाइप का हो। जो कमज़ोर, दुर्बल, बीमार टाइप का हो वो इन्फॉर्म कहलाते हैं। क्या कहलाता है? कमज़ोर या फिर बीमार। अगला वर्ड है जोकोस। जोकोस का मतलब होता है जिसे हम कहते हैं बहुत ही ज़्यादा प्लेफुल या मैरी, बहुत ज़्यादा खुश मिजाज या आनंदित रहने वाला, वो जोकोस कहलाता है। जोकोस हो, जोकोसिटी हो, इसका मतलब आनंद या खुशी या फिर आनंद होता है। नेक्स्ट वर्ड है नॉन प्लस। नॉन प्लस का मतलब होता है टू बी विल्डर या टू पजल, किसी को घबराना, ठीक है, व्याकुल कर देना नॉन प्लस कहलाता है। अगर मैं बात करूं नॉन प्लस की तो इसका मतलब क्या होता है? किसी को घबराना या तो जिसको हम व्याकुल या व्यग्र करना भी कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है वियरी। वियरी वर्ड का मतलब थकान या थकावट होता है, जिसे हम टायर्ड या एग्जॉस्टेड कहते हैं। इसका मतलब क्या है? थका हुआ। अब देखो आगे के वर्ड्स। तो my dear friends, 15th word है प्लेसिडली। प्लेसिडली वर्ड का मतलब होता है जिसे हम नम्रतापूर्वक या शांतिपूर्वक कहते हैं। अगर सिर्फ वर्ड प्लेसिड भी आए इसका मतलब शांत या स्थिर होता है, जिसे काम एंड कंपोज्ड भी कहते हैं। अगर प्लेसिडली आए तो जेंटली या कामली, जिसका मतलब होता है शांतिपूर्वक या जिसे नर्मता पूर्वक भी कहते हैं। अगला वर्ड है टेंजिबल। टेंजिबल वो चीज़ें होती है जो रियल हो, वर्चुअल हो, यानी जो चीज़ें वास्तविक हो वो टेंजिबल कहलाती है। तो टेंजिबल का मतलब रियल होता है, जिसको हम वास्तविक कहते हैं, जो चीज़ें सत्य हो। अगला वर्ड है शडर। शडर करना मतलब कांपना, थर्राना, जिसे हम क्या कहते हैं यूजली ट्रेम्बल करना, या फिर क्वेक, जैसे अर्थ क्वेक आता है यानी धरती कांपती है, जिसे हम भूकंप कहते हैं। तो क्वेक वर्ड जब भी लगे समझना कांपने से मतलब है, ट्रेम्बल का मतलब भी सेम है और शडर का मतलब भी क्या होता है, कांपना। नेक्स्ट वर्ड है लाइंग। लाइंग का मतलब असत्य होता है, झूठ होता है, जिसे आप फॉल्सहुड, या ये जो स्पेलिंग है लाई की, ये भी झूठ के लिए यूज होती है, कह सकते हैं हम इसे झूठ। अगला वर्ड है स्प्लेंडर। स्प्लेंडर का मतलब होता है सुविधा, आरामदायक, जिसे हम लग्जरी, कंफर्ट कहते हैं। जो चीज़ें सुविधाजनक हो वो कहलाती है स्प्लेंडर, लग्जरी, कंफर्ट। तो इसका मतलब क्या है, सुविधाजनक। नेक्स्ट वर्ड है नॉइसम। नॉइसम का मतलब जो चीज़ें हानिकारक हो, इंजूरियस हो, हर्टफुल हो या फिर हार्मफुल हो, ये सारे मतलब किस लिए होते हैं, हानिकारक के लिए। सो my dear friends, आज की ये क्लास यहाँ पे फिनिश हो रही है। अगर आपको क्लास समझ में आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। मिलेंगे कल की क्लास में, तब तक के लिए thanks for watching.